अधिकारों का घोशना पत्र अधिकारों के इस घोशना पत्र में इंग्लेंड के राजा ने वहां के लोगों को कुछ अधिकार दिये इनमें लोगों द्वारा सीमित संख्या में अपने प्रतीनिधी चुन्ना तथा अपनी मर्जी से कोई भी व्यपार व्यवसाय करना प्रमुख अधिकार थे सन 1776 में इंग्लेंड से आजादी प्राप्त करने वाले 13 उपनिवेशों ने अपने आपको सयुक्त राज अमेरिका के नाम से स्वतंत्र देश के रूप में संगठित किया तथा अपना नया सम्विधान बनाया इस सम्विधान में उन्होंने Bill of Rights के माध्यम से अपने नागरिकों को कानूनी रूप से कई मौलिक अधिकार दिए इन अधिकारों में स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार तथा संपत्ती का अधिकार आदी प्रमुख हैं सन 1789 में होने वाली फ्रांसिसी क्रांती के पश्चात फ्रांस के लोगों ने अधिकारों का घोशना पत्र जारी किया, जिसमें कई अधिकारों को कानूनी रूप से मान्यता दी गई. इन अधिकारों में स्वतंत्रता, समानता, समपत्ती, शोशन से रक्षा का अधिकार भी था. फ्रांसिसी लोगों के लिए अधिकारों का घोशना पत्र जारी होने के बाद विश्व के अधिक्तर्ट लोक्तांतरिक देशों ने अपने नागरिकों को कई अधिकार कानूनी अधिकारों का सबसे प्रमुक्षोत उस देश का सम्विधान होता है। ऐसे देश अपने सम्विधान में अधिकारों को किसी न किसी रूप में शामिल करते हैं। उदाहरण के लिए भारत के सम्विधान में मौलिक अधिकार कानूनी अधिकारों के रूप में दिये गए हैं। यदि भारत की केंदरी सरकार या किसी राजी की राजी सरकार इन अधिकारों को प्रदान न करें तो नागरीक सीधे राजी के उच्छ न्यायाले या देश के सर्वोच न्यायाले में सरकार के विरुध मुकदमा दायर कर सकते हैं भारत के सम्विधान में दिये गए मौलिक अधिकार अन्य कानूनी अधिकारों का मुख्य श्रोत हैं तथा वे इन्हें वैद्धता भी प्रदान करते हैं जिसका अर्थ यह है कि सम्विधान में दिये गए अन्य अधिकार किसी न किसी मौलिक अधिकार से समबंधित हो सकते है हमारे समविधान में वर्तमान में छे मौलिक अधिकार दिये गए हैं क्या आप इन्हें बता सकते हैं? हमने कक्षा आठ्मी की सामाजिक विज्ञान की पुस्तक के नागरिक शास्त्र के खंड में इन मौलिक अधिकारों के विशे में पढ़ा है इन पर हम एक एक करके विचार करते हैं नीचे दिये गए कथनों को पढ़कर बताईए कि ये कथन कौन से अधिकार से संबंधित हैं पहला प्रधान मंत्री हों या सुदूर गाउं का कोई क्रिशी मजदूर सब पर एक ही कानून लागू होता है जन्मिया पद के आधार पर वेक्ति को कानूनी तौर पर कोई विशेशाधिकार नहीं मिला है कुछ वर्ष पूर्व देश के एक पूर्व प्रधान मंत्री पर धोखा धड़ी का मामला चला था सारे मामले पर विचार करने के बाद अदालत ने उनको निर्दोश घोशित किया था परन्तु जब तक मामला चला उन्हें किसी दूसरे आम नागरी की तरही अदालत में जाना पड़ा अपने पक्ष में साक्ष देने पड़े कागजात प्रस्तुत करने पड़े दूसरा अ किस अधिकार के चलती लाखों लोग गावों से निकल कर शहरों में और देश के गरीब शेत्रों से निकल कर समरिद शेत्रों में आकर काम करते हैं और बस जाते हैं ब, किस अधिकार से आप अपने विचारों का परचा छपा कर या अखबारों व पत्रिकाओं में लेख प्रकाशित करवा कर भी व्यक्त कर सकते हैं तीसरा, चौदव वर्ष से कम आयू के बच्चों को कारखाना, खदान, बंदरगाह और रेलवे जैसे इस्थानों पर कोई भी जोखिम पूर्ण काम नहीं करा सकते हैं आज काओं का मुखिया जबर्दस्ती काम नहीं करा सकता है चौथा, औ, क्या धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में हमें देवी देवताओं या किसी अन्य शक्ती को खुश करने के लिए बली देने का अधिकार है? ब, क्या किसी विद्वा का मुंडन करा सकते हैं या उसे मात्र सफेद कपडे पहनने हेतु मजबूर कर सकते हैं? अलप संख्यक, ये राश्ट्री इस्तर पर धार्मिक अलप संख्यक मात्र नहीं है, किसी स्थान पर एक खास भाशा को बोलने वालों का बहुमत होगा, वहां प्रिथक भाशा बोलने वाले अलप संख्यक होंगे, जैसे आंध्र प्रदेश में तेलगू भाशियों का बहु पर करनाटक में वे अल्प संख्यक हैं। इसी प्रकार धर्म और संस्कृती के आधार पर भी किसी समुम का अल्प संख्यक या बहु संख्यक होना तै होता है। की बीमारियां फैल रही हैं जैसे डाइरिया, पीलिया, खुजली, आदी जिससे हमारे जीवन जीने के अधिकार का हनन हो रहा है।